तो दोस्तो आप सब लोगों को पता है एक जुलाई को आर माध हुन की फिल्म रोकेटरे रिलीज होनी है तो इस फिल्म में शारुक खान का एक बहुत इंपोर्टेंट रोल है बहुत शांदार रोल है उनका कितना बड़ा रोल है कैमियो है एक्स्टेंडिड कैमियो है उन्हों ये फिल्म कैसे साइन की कैसे मिली और सबसे बड़ी बात भाई शारुक खान को साइन करना इतना असान नहीं है इस फिल्म के लिए और उन्हें कितना पैसा लिया मतलब इस फिल्म का आदे से आदा बजट शारुक खान की फीज ह हम इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं वीडियो को पूरा देखना बहुत इंपोर्टेंट रो वीडियो होने वाले है बहुत मज़दार वीडियो है भाई इसके लिए हमारे को थोड़ा सा पीछे जाना होगा बात है सन 2018 से पहले की जब जीरो फिल्म की शूटिंग चल रह या बीच में ही शारु खान का बर्डे था तो आर माधवन को इन्वाइट किया था शारु खाने अपने बर्डे पर आर माधवन उनके बर्डे पर गए थे तो SRK ने कहा यार मैडी मुझे आज भी वो तेरी स्क्रिप्ट याद है प्लीस मुझे यार उसमें कोई ना कोई र तो उसने बोला नहीं, मैडी मैं बहुत ज़्यादा सीरियस हो प्लीस मुझे कुछ तो रोल देते पीछे से पासिंग वाला बैक ड्राउंड से पासिंग रोल देते पर दे दे तो मैडी ने बोला, थेंक्यू सर आपको मेरी स्क्रिप्ट याद है बहुत-बहुत शुक्रिय उनको गले लगाया हग किया उसके तीन दिन बाद जब अपने आर माधवन मेडी जब अपने घर गए उनकी वाइफ को उनों ने ये सारी चीज बताई उनका नाम है सरीता तो सरीता जी आर माधवन की वाइफ ने बोला एक बार आप खान साप से बात तो कर लो जब वो इतने आगे से सामने से आके आपकी फिल्म के लिए इतने अधा एक्साइटेड हैं करना चाते हैं आप उनको इक पर कॉल तो कर लो तब मेडी ने आर माधवन ने सर्क के मैनेजर को कॉल किया पता है सर्क के मैनेजर ने छूटते ही क्या खा अरे भया भाई डेट्स बता दो कब द भाई चलने के जाड़ पर क्यों चड़ा रहे हो यार मजाक मत करो आपको विश्वास नहीं होगा इस सब देखके सुनके मैंने इस वीडियो में लिंक डाल दूगा उनके इंटर्वियो का आप जाकर जरूर देखना आपको तब पता लगेगा आर माधवन ने एक एक बात अदने मुझ से गई है तब ना आर माधवन ने उनके मैनेजर को बताया भाई उनका कोई छोटा रोल नहीं है कोई बेक ग्रांड पासिंग वाला रोल नहीं है बहुत बड़ा रोल होने वाला है और बहुत बड़ा मतलब आप समझे यह बहुत important role है चालिस मिन्ट का रोल है भाई साब SRK का 40 मिन्ट का मतलब धाइ गंटे की film में 40 मिन्ट का SRK का रोल है तो आप समझ सकते हो शारूख खान को यह फिल्म कितनी पसंद आई वो कितने अधा excited थे इस फिल्म के लिए और दूसरी बात भाई इस फिल्म के लिए शारूख खान ने पता है कितने पैसे लिए हैं जीरो अंडा भाई एक रुपया चार्ज नहीं किया यार शारूख खान ने यह हैं उनकी ग्रेटनेस आर माधवन ने बहुत तारीफ की क्याते हैं इंडस्ट्री में बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन पे आप आँख बंग करके विश्वास कर सकते हैं आप इस इंट्रूख को पूरा देखना आपको बहुत अच्छा लगने वाला अगर आप SRK के फैन है न तो और सोचती है भाई मानना पड़ेगा सेल्यूट करना पड़ेगा बंदे ने एक रुपया भी नहीं लिया बस यार यही बताना था वीडियो में कुछ अच्छा लगाऊ न तो भाई वीडियो को लाइक कर देना और जाके एक पर यार वो इंटर्यू दरू देखना ठीक है यही बस बताना था आपको थेंक्स पूर वाचिंग